नमस्कार में आश्टोष कुमार और आप देख रहे हैं इनकवर.com भारत बनाम अस्टेलिया चौथा टेस्ट मैच आज आपको सिगनी में खेला जा रहा है और भारत ने पहले बल्ले बाजी का फैसला लिया तो अभी तक जो बड़ी ख़बर आई है कि आपको पुजारा का श सिती में है हलां कि थोड़ा सा जो अभी जल्दी जल्दी उनके दो विकेट गिर इसे थोड़ा थोड़ा सा वैलिंस विगड़ गड़ गया है भारती टीम का लेकिन कुल मिलाकर का अगर देखा जाए तो भारत टीम बहुत अच्छा परफॉमेंस कर रही पुजारा ने अप सिरीज में जी तो आपको क्या लगता है आज जो विराट कोली आउट हुए बड़े कम स्कूर पे चलते हो गए तो फैंस तो काफे निराश हो गए देखिए बो ऐसा तो कहा नहीं जा सकता कि हर दिन विराट को ली ही चलेंगे आज यो तेस रन बनाकर वह आउट हो गए ले सिर्ज में उन मैदानों पर टेस्ड में जीते हैं जहां पर भारत हमेशा पिछले सिरीज में हारता आया है और चिर्नी में तीसरा टेस्ट में गई थी सुद्वीह इससे पहले भारत कभी जीता था तो खुल मिलाके भारत सिद्ट जीत सकता है और उसका सबसे बड़ा करण यहीं कि भारत ने जो लगा था दो टेस्ट में जीते हैं वह अपने अहारे भी मैदानों पर जीते हैं तो जो एग्रेसिव ने साच चुका है भारती टीम में विराट है लेकिन हम दो एक से आगे हैं तो इसलिए हमारी क्योंकि अब हम सीरिज हार नहीं सकते हैं और भारत जीता तो निश्ची तो पर इसका सारा श्रे विराट कोहली को देना होगा भारत पहली बार अटेस्ट सीरीज जीतेगा उस्टेलिया में और भारत उनीस सो चालीज जिन्होंने दो आटेस्ट में जाउस्टेल एक सरजमी पर जीते हैं तो हमें इंतिजार रहेगा उस एतिहासिक पल का जब यह मैच जीते नहीं तो भी हमारी सेरीज अपनी है जी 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 जा तो यह अगर मैच हम बचा ले और या फिर विराट कोली तो जीतने ही क कोशिश करते ही हैं तो यह बहुत ही बड़ा एतिहासिक पॉल होगा भारती क्रिकेट के लिए हम लगतार टेस्ट मेच पर नज़र बनाए रखेंगे हमारे चैनल इन खबर को सब्सक्राइब करें